Hello friends, welcome to the Zorawar classes. आप सभी का स्वागत है हिंदी एमसीक्यू की क्लास में। तो सब लोग क्लास से जुड़ जाएंगे बिकॉज आज हमारा जो टॉपिक है वो है अलंकार। और अलंकार मुझे ऐसा लगता है मोस्ट इम्पॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं। ये जो इसकी लैंग्वेज रहती है वो पूरा पोइट्री उठा के दिया रहता है और पोइट्री समझना लोगों के थोड़ी मुश्किल की चीज़ें होती हैं। तो आज हम लोग अलंकार को करेंगे और अलंकार आज मैं एकदम नॉर्मली आप लोगों को एक ट्रिक की तरीके से बताऊंगी, ठीक है, एकदम नॉर्मल तरीके से जो आप लोग पहले से भी जानते हो बट आप लोग फॉलो नहीं करते हो। तो आज आप लोग फॉलो करोगे क्योंकि आज मैं आप लोगों को कुछ एक्स्ट्रा नहीं बताऊंगी, सिर्फ उतना ही रूल बताऊंगी जो आपके लिए एग्ज़ाम में ऐसा हो कि हाँ आप कर सकते हो। तो चलिए आ जाते हैं क्वेश्चन पर। फर्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। स्क्रीन पर लिखा गया है, विशंभर शलभ सिर धुन कहता मैं, हाय न जल पाया तुझ में मिल। ठीक है, तो बताना है इसमें कौन सा अलंकार है, इसमें कौन सा अलंकार है। ठीक है, ये बताएंगे आप लोग कौन सा अलंकार है। ऑप्शन ए है रूपक, बी ऑप्शन है अनुप्रास, सी ऑप्शन है उत्प्रेक्षा एंड डी ऑप्शन है उपमा। तो जल्दी से कमेंट करेंगे। देखिए बस रूल फॉलो करना है आपको, रूल फॉलो करना है। रूपक अलंकार में क्या होता है, रूपक अलंकार में आपको बताया गया है कि इसमें क्या होगा, पहचाने का सिंपल सा तरीका आप लोगों को बताया है गया है कि मैक्सिमम टाइम आपको बीच में इस तरीके से हाइफन का चिन्ह देखने को मिलता है। ठीक है, मैं मैक्सिमम बता रही हूँ, लेकिन ऐसा भी हो सकता हो कि शायद ये चिन्ह ना मिले। ठीक है, अनुप्रास अलंकार में क्या होता है, अनुप्रास अलंकार में जो वर्ण होते हैं जिसे हम कहते हैं अक्षर, इनका दोहराव होता है और साथ में जो उत्प्रेक्षा होता है, शब्दों के बीच में मन मानो मनहु, जन जानो जनहु, इस तरीके के शब्द आने चाहिए। और उपमा अलंकार में बताया गया था आप लोगों को कि सा से सी जैसे ऐसे अगर शब्द आते हैं तो वो उपमा अलंकार होता है। अभी आप पहला रूल फॉलो करो, बीच में हमें हाइफन मिला, मीन्स हम कह सकते हैं कि इसमें कौन सा अलंकार होगा, रूपक अलंकार होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। सेकंड क्वेश्चन पर आ जाते हैं। सेकंड क्वेश्चन स्क्रीन पर बताना है कि कौन सी ऐसी पंक्ति है जिसमें अनुप्रास अलंकार है। अनुप्रास अलंकार है। ऑप्शन ए है सुघर सलोने श्याम सुंदर सुजान कान। अगर पढ़े होंगे ध्यान से फर्स्ट क्वेश्चन ना तो ये करना आसान हो जाएगा। बी ऑप्शन मधुबन की छाती को देखो सूखी कितनी इसकी कलियां। सी ऑप्शन जार को विचार कहाँ, गणिका को लाज कहाँ, गधा को पान कहाँ, आंध्रे को आरसी, ठीक है। एंड बी डी ऑप्शन है तुंग हिमालय के कंधों पर छोटी बड़ी कई झीलें हैं। तो बताएंगे अनुप्रास अलंकार में हम लोगों ने क्या पढ़ा है कि यहाँ पर वर्ण या अक्षर की क्या होती है, आवृत्ति होती है। तो आप फर्स्ट ऑप्शन को अगर नोटिस करोगे तो यहाँ पर स लिखा है, फिर स, फिर स, फिर स और स, ठीक है। तो यानी कि स की आवृत्ति हुई है। चूंकि यहाँ पे रूप में अंतर है तो रूप से यहाँ नहीं लेंगे, क्योंकि अनुप्रास अलंकार में फिर आप वृत्त अनुप्रास, लाटा अनुप्रास, छेका अनुप्रास ऐसे पढ़ेंगे तो उसमें रूप परिवर्तन के आधार पर अनुप्रास को बांट दिया गया है। लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं, सिंपल हमें अनुप्रास अलंकार बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए में क्या हो रहा है कि जो सवर्ण है, सवर्ण है इसकी क्या हो रही है, आवृत्ति हो रही है। सवर्ण की क्या हो रही है, आवृत्ति हो रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्ड नंबर का क्वेश्चन देखेंगे। जब किसी काव्यांश में एक ही शब्द का प्रयोग दो बार हो, एक ही शब्द का प्रयोग कितनी बार हो, दो बार हो, लेकिन उसके अर्थ क्या होने चाहिए, अर्थ उसके अलग-अलग होने चाहिए, तो कौन सा अलंकार हो जाता है, अनुप्रास, यमक, श्लेष या फिर उपमा। तो अनुप्रास तो नहीं होगा, अभी हम लोगों ने किया। उपमा भी मैंने बता दिया कि से, सा जैसे ऐसे शब्दों का प्रयोग होना चाहिए। श्लेष या उपमा हो सकता है। तो श्लेष में क्या होता है, श्लेष अलंकार में शब्द एक ही रहेगा, एक ही शब्द रहेगा, एक ही बार वो शब्द आया रहेगा और उसके अर्थ क्या हो जाएंगे, उसके अर्थ भिन्न हो जाते हैं या अनेक हो जाते हैं। लेकिन यमक अलंकार में क्या होता है कि दो बार शब्द आएंगे, शब्द दो बार आएंगे और इसके अर्थ, दोनों शब्द के अर्थ क्या होंगे, अलग अलग अर्थ होंगे, अलग अलग अर्थ होंगे, ठीक है। तो यही तो कहा गया है कि एक ही शब्द का प्रयोग दो बार हो, मीन्स शब्दों का दोहराव हो और उसके अर्थ भी क्या हो, भिन्न हो। तो कौन सा अलंकार होता है, यमक अलंकार हो जाता है। थर्ड क्वेश्चन का correct answer option B. Next question देखते हैं। अगला क्वेश्चन, कहे कभी बेनी बेनी ब्याल की चुराई लीनी। तो ऊपर दी गई पंक्तियों में व्याप्त अलंकार हमें बताना है। ऑप्शन ए है उपमा अलंकार, बी ऑप्शन है पुनरुक्त प्रकाश अलंकार, सी ऑप्शन है मानवीकरण अलंकार एंड डी ऑप्शन है यमक अलंकार। तो अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा कि शब्दों का दोहराव हो और दोनों के अर्थ अलग-अलग हो। तो कवि बेनी मतलब यहाँ पर कवि का नाम है बेनी और दूसरे बेनी का अर्थ होता है चोटी, दूसरे बेनी का अर्थ होता है चोटी, यानी कि एक ही शब्द का दोहराव हुआ है लेकिन दोनों के अर्थ क्या हैं, अलग-अलग हैं। तो इसमें अलंकार होगा यमक अलंकार। इसमें कौन सा अलंकार होगा, यमक अलंकार होगा। अभी हम लोगों ने इस चीज़ को पढ़ा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है, नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प शब्दा अलंकार, ठीक है, कौन सा विकल्प शब्दालंकार का उदाहरण है, शब्दालंकार का उदाहरण है। ऑप्शंस देख लेते हैं। ऑप्शन ए है श्लेष अलंकार, बी ऑप्शन है उपमा अलंकार, सी ऑप्शन है यमक अलंकार एंड डी ऑप्शन है अनुप्रास अलंकार। सॉरी, शब्दालंकार का उदाहरण नहीं है, ये पूछा गया है, ठीक है, शब्दालंकार का उदाहरण नहीं है। इस चीज़ पे ध्यान दीजिएगा, अक्सर ये एग्जाम में गलत हो जाता है अगर हम पढ़ते नहीं है तो। तो इसमें करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी उपमा अलंकार जो है ये शब्दालंकार का नहीं बल्कि अर्थालंकार का उदाहरण है। अर्थालंकार का एक अलंकार होता है, बाकी श्लेष, यमक और अनुप्रास ये तीनों शब्दालंकार होते हैं। आई थिंक आप लोगों को क्लियर हो रहा होगा। अगर सारी चीज़ें समझ में आ रही हैं, क्वेश्चन समझ में आ रहा हो तो एक बार जरूर बता दीजिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन, और ये तो सारे क्वेश्चन बहुत बार कराए गए हैं। क्वेश्चन क्या है? चरण धरत चिंता करत चितवत चहु चोर, सुबरन को ढूंढत फिरत कवि व्यभिचारी चोर। मुझे उम्मीद है, मुझे पूरा विश्वास है कि आप लोग इसका आंसर करेक्ट करेंगे, ठीक है। फिर दिया गया है रेखांकित पद के साथ तीन शब्द चिपके होने के कारण, ये यहाँ पे इसको पद के नीचे यहाँ पर वो करना था, रेखांकित करना था, तो बताना है कि इसमें तीन अर्थ चिपके हुए हैं और यानी कि शब्द एक ही है, शब्द एक ही है और इसके अर्थ क्या है, इसके बहुत सारे अर्थ हैं, ठीक है। इसके तीन पद के साथ तीन अर्थ आएंगे, तो इसमें कौन सा अलंकार होगा, अनुप्रास, यमक, श्लेष या फिर उपमा। तो अभी हम लोगों ने श्लेष अलंकार में पढ़ा है कि शब्द एक ही रहेगा लेकिन अर्थ इसके क्या होंगे, अलग अलग होंगे। सुबरन का मतलब एक तो हम सुंदर वर्ण से कह सकते हैं, किससे कह सकते हैं, सुंदर वर्ण या अक्षर से कह सकते हैं। फिर दूसरा सुबरन का अर्थ हम ले सकते हैं सुंदर रंग से, किससे, सुंदर रंग मतलब गोरा रंग से यहाँ पे लेना है, ठीक है, गोरे रंग से। और सुवर्ण का मतलब हम ले सकते हैं सोना से, किससे ले सकते हैं, सोना। यानी कि एक कवि को सुंदर अक्षर की तलाश होती है, एक व्यभिचारी पुरुष को एक सुंदर महिला या सुंदर रंग की तलाश होती है, और चोर को किसकी तलाश रहती है, सोने की या धन की तलाश रहती है। सोना मतलब स्लीपिंग वाला नहीं, सोना मतलब गोल्ड वाला, उसकी तलाश रहती है, ठीक है। तो एक ही सुबरन के तीन अक्षर, मीन्स यहाँ पे कौन सा अलंकार हो जाएगा, यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, श्लेष अलंकार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन, शायद ये क्वेश्चन आपको थोड़ा सा कंफ्यूज करें क्योंकि लोग डिफिनेशन नहीं याद करते हैं तो ऐसे क्वेश्चन करना थोड़ा मुश्किल होता है। क्वेश्चन क्या है, उपमेय में यदि उपमान की कल्पना या संभावना की जाए तो वहाँ कौन सा अलंकार होता है। तो जल्दी से आंसर करेंगे। ऑप्शन ए है उपमा अलंकार, बी ऑप्शन है रूपक, सी ऑप्शन है उत्प्रेक्षा एंड डी ऑप्शन है पुनरुक्त प्रकाश।
तो जल्दी से इसका आंसर करेंगे आप लोग। देखिए सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। जब भी आप अर्थालंकार पढ़ेंगे ना, जब भी आप अर्थालंकार पढ़ेंगे तो आपको उपमेय और उपमान देखने को मिलेगा, ठीक है। उपमेय उपमान में जब भी कभी भी कल्पना, जब भी कभी भी कल्पना या संभावना की बात की जाए, ठीक है, कल्पना या संभावना की बात की जाए तो वहाँ पर कौन सा अलंकार हो जाता है? वहाँ पर होगा उत्प्रेक्षा अलंकार, वहाँ पर होगा उत्प्रेक्षा अलंकार। यानी कि सेवेंथ क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी। अब कुछ लोगों को कंफ्यूजन होता है कि ये आप लोगों को पता होगा कि उपमा और उपमेय, उपमा और उपमेय क्या होता है, ये थोड़ा कंफ्यूजन होता है, तो इसको हम लोग क्लियर कर लेते हैं। उपमेय और उपमान क्या होता है, ठीक है, उपमेय और उपमान, सॉरी उपमेय और उपमान क्या होता है, ये लोगों को थोड़ा कंफ्यूजन होता है। ध्यान से पढ़ेंगे कि एक वस्तु या कोई व्यक्ति है, ठीक है, वस्तु या व्यक्ति की तुलना की जा रही है किसी अन्य वस्तु, प्रसिद्ध वस्तु या व्यक्ति से, ठीक है, जिसका वर्णन किया जाता है वो क्या होता है? उपमेय होता है। जिसका वर्णन किया जाता है वो क्या होता है? उपमेय होता है। और जिस वस्तु से तुलना की जाती है वो क्या होता है? उपमान होता है। जैसे अगर हम राधा की तुलना किससे कर रहे हैं? चांद से कर रहे हैं, राधा की तुलना चांद से कर रहे हैं, तो चांद हो जाएगा उपमान, चांद हो जाएगा उपमान, ठीक है, चांद क्या हो जाएगा? उपमान हो जाएगा। और राधा क्या हो जाएगा? राधा हो जाएंगी उपमेय, राधा हो जाएंगी उपमेय, ठीक है। तो जिसकी तुलना करेंगे वो उपमेय, जिससे तुलना किया जाएगा वो उपमान होता है, ठीक है। अब देखिए समझने का एक तरीका आप लोगों को बता रहे हैं। इसमें कहा क्या गया है कि कल्पना या संभावना की जाए, ठीक है, तो कल्पना और संभावना करने के लिए इसमें आपको मानो शब्द का, ठीक है, उत्प्रेक्षा अलंकार पहचानने का तरीका होता है। मानो, मन, मनहु, ठीक है, फिर इसी तरीके से जन, जानो, जनहु, इस तरीके के शब्द इसमें प्रयोग होते हैं, ठीक है, इस तरीके के शब्द इसमें प्रयोग होते हैं। तो हम अगर ये कहें कि राधा मानो चांद है, तो हम ये क्या कर रहे हैं? संभावना कर रहे हैं, कल्पना कर रहे हैं, ठीक है, क्या कर रहे हैं? संभावना या कल्पना कर रहे हैं। तो जब ऐसी कंडीशन हो तो कौन सा अलंकार होता है? उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प उपमा अलंकार नहीं है? उपमा अलंकार नहीं है। उपमा अलंकार में क्या हमने पढ़ा कि सम, समान, सरिस, सरिस, सा, जैसा, सो, ठीक है। अगर इस तरीके के शब्द आते हैं तो वो कौन से अलंकार हो जाएंगे? वो हो जाते हैं उपमा अलंकार, वो हो जाते हैं उपमा अलंकार, ठीक है। पढ़ लेते हैं एक एक ऑप्शन। ऑप्शन ए है वह सर इधर गांडीव गुड़ से भिन्न जैसे ही हुआ, धड़ से जयद्रथ जयद्रथ का इधर सिर छिन्न वैसे ही हुआ, ठीक है। बी ऑप्शन सहस बाहु शम सो रिप मोरा। सी ऑप्शन बा, बाल कल्पना के से पाले। एंड डी ऑप्शन यह देखिए अरविंद से अरविंद से शिशु वृंद कैसे सो रहे, ठीक है। ये सो नहीं बल्कि ये से होना चाहिए था, ठीक है। तो ये अगर देखें तो यहाँ पे हमें वो शब्द मिल गए जो तुलना करने के लिए प्रयोग किए जा रहे हैं, और ऑप्शन ए ऐसा है जिसमें जिसमें हम कह सकते हैं कि तुलनात्मक शब्दों का प्रयोग नहीं हुआ है। आप लोग अगर इंग्लिश में सिमिली को जानते होंगे तो उपमा अलंकार सबसे इजी अलंकार होता है, पहचानना सबसे आसान होता है। तुलना किया जाता है और तुलना करने के लिए तुलनात्मक शब्द की भी ज़रूरत होती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? मानवीकरण अलंकार। मानवीकरण अलंकार में क्या होता है कि किसी भी निर्जीव चीज को हम ऐसे दिखाते हैं जैसे वो सजीव हो, ठीक है। तो निर्जीव को हम कहते हैं जड़, निर्जीव को हम क्या कहते हैं? जड़। क्यों जड़ कहते हैं? कभी आप लोग बताओ, जो पेड़ की जड़ होती है, जो रूट्स होते हैं, क्या कभी वो हिलते हैं? नहीं। क्यों नहीं हिलते? क्योंकि ये हम मानते हैं कि जो निर्जीव होता है वो हिलता नहीं है, ठीक है, वो हिलता डुलता नहीं है। चूँकि पेड़ एक तरीके से हिलते डुलते हैं, चूँकि वो एक जगह से दूसरे जगह नहीं जाते हैं, फिर भी उनमें वृद्धि विकास सारी चीज़ें तो होती रहती हैं, वो तो सजीव है। लेकिन यहाँ पे जड़ का मतलब हम सिर्फ निर्जीव से जानेंगे, ठीक है। और चेतन का मतलब क्या होता है? चेतन का मतलब होता है सजीव, जिसमें चेतना होती है। चेतन का अर्थ क्या होता है? चेतन का अर्थ होता है सजीव, यानी कि जिसमें क्या होती है? चेतना होती है। तो बताना है मानवीकरण अलंकार किसे कहते हैं? जहां चेतन पर जड़ का आरोप हो, मतलब सजीव को निर्जीव बता दिया जाए। सिंपल समझिए कि सजीव को निर्जीव बता दिया जाए। बी ऑप्शन, जड़ का गुणगान करना ही कवि का उद्देश्य है, यानी कि निर्जीव वस्तु का गुणगान किया जाता है। फिर सी ऑप्शन, जहां जड़ और चेतन यानी कि निर्जीव और सजीव दोनों का प्रभाव लोक सीमा से परे हो गया, ठीक है। एंड डी ऑप्शन, जहां जड़ जड़ पर चेतन का आरोप लगाया गया हो। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। यहाँ पे आरोप लगाने का मतलब ये नहीं कि किसी पर हम आरोप लगा करके उसे सज़ा दिला रहे हैं, ठीक है। आरोप लगाने का मतलब कि हम उसे मान लेते हैं उस तरीके की चीज़। जैसे मान लीजिए कि लोग बोलते हैं लव इज़ ब्लाइंड, प्यार क्या होता है? अंधा होता है। तो प्यार क्या सजीव है? नहीं, वो निर्जीव है, एक फीलिंग्स है। लेकिन हम उसको ऐसे मान रहे हैं, ऐसे मान रहे हैं कि जो आ, कोई सजीव इंसान हो या सजीव की तरह हम उसको दिखा रहे हैं, ठीक है। तो वहाँ पर हो जाता है मानवीकरण। नेक्स्ट मूव करेंगे।
टेन नंबर का क्वेश्चन, कंजकली नायिका लतान सिर सारी दय, ठीक है, बताना है इसमें कौन सा अलंकार है, इसमें कौन सा अलंकार है। ऑप्शन ए है श्लेष, बी ऑप्शन है यमक, सी ऑप्शन है मानवीकरण एंड डी ऑप्शन है अन्योक्ति। तो यहाँ पे क्या किया जा रहा है, कंजकली नायिका। अगर आपको कंज का मतलब नहीं पता, लेकिन कली का मतलब होगा, कली का मतलब होता है फूल, ठीक है, या कली जो होता है फूल की खिलने से, मतलब फूल पूरा वो बनने से पहले की अवस्था होती है, और कंजकली का मतलब होता है कमल का फूल, ठीक है। यहाँ पे कमल का जो फूल है उसे क्या कहा जा रहा है, नायिका कहा जा रहा है, मतलब हीरोइन कहा जा रहा है। जो मूवी में आप लोग देखते हो ना, जो एक्ट्रेस होती हैं वो कहा जा रहा है। तो बताओ क्या कभी कमल जो है वो नायिका बन सकता है? नहीं। और दूसरा फिर उसी में कहा जा रहा है लतान सिर सारी दे, मतलब जो लता है उसकी, जो उसकी कह सकते हैं शाखाएं हैं, वो एक तरीके से मुड़ी हुई हैं उस नायिका के ऊपर, जैसे उसके ऊपर साड़ी का कह सकते हैं ओढ़ा गया हो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या किया जा रहा है, यहाँ पर एक निर्जीव वस्तु को, चूंकि देखिएगा ये चीज़ हमेशा अपने ध्यान में होना चाहिए कि जो हमारा साइंस है वो पेड़ पौधों को सजीव बता रहा है, यहाँ पर आप हिंदी में ये दिमाग नहीं लगाओगे, ठीक है। तो क्या हो रहा है कि जो कली है, कंजकली यानी कि जो कमल का जो फूल है उसे नायिका की तरह दर्शाया जा रहा है, मतलब यहाँ पे एक निर्जीव को एक सजीव की तरह दर्शाया जा रहा है। तो कौन सा अलंकार होगा, मानवीकरण अलंकार होगा। यानी कि टेन नंबर का जो क्वेश्चन है उसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन, मोतिन की ज्योति मिलियो मल्लिका को मरकंद, बताएंगे कौन सा अलंकार होगा। जल्दी से ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए है रूपक अलंकार, बी ऑप्शन है अनुप्रास, सी ऑप्शन है उत्प्रेक्षा एंड डी ऑप्शन है उपमा। तो मैं आपके लिए थोड़ा सा आसान कर देती हूँ, लेकिन इसका आंसर आप बताओगे। उपमा अलंकार क्यों नहीं है? क्योंकि यहाँ पे तुलनात्मक कोई भी शब्द प्रयोग नहीं किए गए हैं। मन मानो मनहु शब्द का प्रयोग नहीं है तो उत्प्रेक्षा अलंकार नहीं होगा। तो क्या आंसर होगा? करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, क्योंकि म वर्ण की यहाँ पर क्या हो रही है, म वर्ण की आवृत्ति हो रही है। जो म है इसकी आवृत्ति चार बार हुई है, ठीक है। तो कौन सा अलंकार हो जाएगा? अनुप्रास अलंकार हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अतिशयोक्ति। अतिशयोक्ति में क्या होता है? कोई बातों को हम बहुत बढ़ा चढ़ा के कहेंगे, ठीक है, बातों को हम बढ़ा चढ़ा के कहेंगे। ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए है बाल कल्पना कैसे पाले, ठीक। बी ऑप्शन मैं मजदूर मुझे देवों की बस्ती से क्या।
सी ऑप्शन, अपने भी विमुख पराए बन आंखों के सम्मुख आएंगे। एंड डी ऑप्शन, जा दिन जन्म लिहो आल्हा ने धरती धस गई ढाई हाथ। आप बताओ क्या किसी के जन्म लेने से जो धरती होती है वो ढाई हाथ, मतलब ढाई हाथ मीन्स क्या होता है, जो आपका हाथ होता है ना उसी से ढाई हाथ, वो नीचे क्या धरती चली जाती है? नहीं, ठीक है, किसी के भी जन्म लेने से नहीं होता। मीन्स ये हम कह सकते हैं अतिशयोक्ति है, ये बातों को क्या किया जा रहा है, बढ़ा चढ़ा के कहा जा रहा है। तो ट्वेल्थ क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। ट्वेल्थ का correct answer option D. Next question, अगला क्वेश्चन, किस अलंकार में उपमेय में उपमान का आरोप कर अभेद स्थापित किया जाता है? यहाँ पे क्या किया जा रहा है, उपमेय में उपमान का आरोप करके अभेद कर दिया जा रहा है। मतलब अभेद करने का मतलब होता है कि हम उपमेय को ही क्या मान ले रहे हैं, उपमान मान ले रहे हैं। उपमेय क्या होता है, जिसकी तुलना की जाए, तुलना की जाए। और उपमेय मतलब, उपमान मतलब क्या होता है, जिससे तुलना की जाए, से तुलना की जाए, ठीक है, तुलना की जाए, ठीक। अब यहाँ पे फिर से मैं आपको वही एग्जाम्पल दूंगी, एक तो लीजिए राधा और दूसरा लीजिए चांद, ठीक है। यहाँ पे क्या करना है, राधा को ऐसे दिखाना है जैसे वो चांद है, ठीक है, राधा को ऐसे दिखाना है जैसे चांद है। तो क्या हम ऐसे लिख सकते हैं, चांद राधा, ठीक है, इस तरीके से लिख सकते हैं, चांद राधा आज आई है, चांद राधा आज, आज आई है, ठीक है, आई है। तो यहाँ पे हम इनको क्या कर दिए, उपमेय और उपमान, इनको हम ऐसे दिखा रहे हैं जैसे इन दोनों में अंतर ही नहीं है। लग रहा है कि चांद को हम बोल रहे हैं या राधा को बोल रहे हैं, या चांद ही राधा है या राधा ही चांद है, ठीक है। तो इसमें क्या किया जा रहा है, अभेद आरोपित किया जा रहा है, ठीक है। तो इस ऐसी जब कंडीशन होती है तो वहाँ पर हो जाता है रूपक अलंकार, वहाँ पर होता है रूपक अलंकार। और उत्प्रेक्षा में आपको बताया गया है कि जब संभावना की जाए, कल्पना की जाए, ठीक है, तो वहाँ पर क्या हो जाता है, उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, गायक जब अंतेर की जटिल तानों के जंगल में खो चुका होता है, बताना है अलंकार। ऑप्शन ए है रूपक अलंकार, बी ऑप्शन है उत्तम अलंकार, सी ऑप्शन है श्लेष अलंकार एंड डी ऑप्शन है यमक अलंकार। तो जल्दी से इसका आंसर बताएंगे आप लोग, कौन सा अलंकार होगा। शायद यहाँ पे आप लोग की मुश्किलें थोड़ी सी बढ़ने वाली हैं, ठीक है, थोड़ी सी बढ़ने वाली। क्यों? क्योंकि यहाँ पर मैंने हाइफन का यूज नहीं किया है, ठीक है। चूँकि इसमें जो आंसर होगा वो करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, रूपक अलंकार होगा। अब रूपक कैसे होगा? जटिल तानों के जंगल, ठीक है, यानी कि जो ताने होते हैं, ताना मीन्स क्या होता है, ताना मीन्स एक तरीके से हम कह सकते हैं जैसे आप कोई काम नहीं कर पाए तो घर वाले बोलते रहते हैं, डांटते रहते हैं, उनको अलग अलग तरीके से दिखाएंगे कि आपने काम नहीं किया, ठीक है, तो वो ताना होता है। तो यहाँ पर ताना को दिखाया जा रहा है जंगल की तरह, ठीक है, जंगल की तरह, मतलब यहाँ पर दोनों का इस तरीके से कॉम्बिनेशन है, इन्हें अभेद कर दिया गया है। ये कहना मुश्किल है कि जो ताना है वो जंगल है या फिर जो जंगल है वो ताना है, ठीक है। उपमेय को उपमान में अभेद कर दिया गया है, तो जब ऐसी कंडीशन होती है तो वहाँ पर होता है रूपक अलंकार। और हमेशा याद रखिएगा, कोई ज़रूरी नहीं है कि रूपक में हर बार आपको हाइफन ही मिले, बहुत सारे कंडीशन ऐसे होते हैं जहाँ पर हाइफन का प्रयोग नहीं किया जाता है। फिर भी आपको एक चीज़ याद रखना है कि कंपैरिजन तो किया जा रहा हो, लेकिन कंपैरिजन करने के लिए, तुलना करने के लिए वो तुलनात्मक शब्द प्रयोग नहीं किए रहेंगे, ठीक है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी। और लास्ट क्वेश्चन बताना है कि कौन सा अर्थालंकार का उदाहरण नहीं है, अर्थालंकार का उदाहरण नहीं है। ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए है रूपक, बी ऑप्शन है उत्प्रेक्षा, सी ऑप्शन है अनुप्रास एंड डी ऑप्शन है अतिशयोक्ति। तो इसी से रिलेटेड कुछ शब्दालंकार के क्वेश्चन थे जो हम लोगों ने किया था, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, ऑप्शन सी, क्योंकि अनुप्रास अलंकार जो है ये अर्थालंकार नहीं है, बल्कि ये क्या है, शब्दा अलंकार के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो बाकी के कमेंट करके आप लोग बताएंगे कि और कौन-कौन से ऐसे अलंकार हैं जो शब्दा अलंकार के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट क्लास में। मुझे याद नहीं है कि कौन सा टॉपिक है पढ़ने के लिए, विराम चिन्ह शायद है, ठीक है। तो देखते हैं, हो सकेगा तो लाइव किया जाएगा, नहीं तो रिकॉर्डेड क्लासेस ही मिलेंगी आपको। और अच्छे से पढ़ाई करिएगा, साथ में ये भी फीडबैक देंगे कि क्या सारी चीज़ें आपको क्लियर हो पाई या फिर अभी भी कोई प्रॉब्लम है। पढ़ाई करिए। Thank you.